हेलो फ्रेंड्स, जय हिंद, जय भारत। मैं नॉलेज सर दोस्त आप सभी का स्वागत करता हूं। और आप जानते हैं दोस्त कि आप लोग का अब ट्वेल्थ एग्जाम बहुत ही नज़दीक आ चुका है, मतलब धीरे धीरे समय बीत रहा है तो सब विद्यार्थी टेंशन में, प्रेशर में है। बट डियर स्टूडेंट्स, आप कोई टेंशन ना ले, नॉलेज सर जब तक जिंदा है दोस्त आपको टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। ओके माय डियर, क्योंकि मैं प्रत्येक चैप्टर का objective, subjective, total question answer, explanation, हर चीज़ दोस्त मैं करा दूंगा, ठीक है, एग्जाम से पहले। बस आपसे एक रिक्वेस्ट है, वीडियो को रेगुलर देखना दोस्त, और आपके सर्कल में जितने भी स्टूडेंट्स हैं या आपके फ्रेंड हैं उनके पास यह वीडियो जरूर शेयर कीजिए। ओके, तो चलिए दोस्त शुरू करते हैं my dear students An Epitaph. इसके पहले मैं अपने यूट्यूब पे दोस्त, अपने चैनल पे इसके पहले जितना जितना चैप्टर दोस्त मैं सबका क्या बोलते हैं दोस्त, समरी, क्वेश्चन आंसर, ऑब्जेक्टिव सब अपलोड कर चुका हूँ। आप प्लीज़ प्लेलिस्ट में जाना और देख लेना, ठीक है। चलिए <clears throat> बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई, और एक ही वीडियो में बता रहा हूँ मैं, समरी भी करा दे रहा हूँ, समरी हो जाए क्लियर, आपका क्वेश्चन आंसर हो जाएगा माय डियर, ऑब्जेक्टिव हो जाएगा और एक्सप्लेनेशन हो जाएगा एक ही वीडियो में। बस आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को जरूर अंत तक देख रहे, ठीक है। देखिए क्या क्या होने वाला है, summary, question answer, objective, explanation, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। An Epitaph, लेखक है वाल्टर डी ला मेयर, और आप देख सकते हैं यहाँ पे क्या लिखा है, An Epitaph is a poem written by Walter de la Mare, इनके द्वारा लिखा गया है। आप चाहें तो बाबू कविता लिखते समय जब आप समरी लिखें तो आप चाहें तो कंपोज्ड का भी प्रयोग कर सकते हैं। कंपोज्ड बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्ड है पोएम लिखने के लिए, ठीक है, एसे के लिए और आपके प्रोज के लिए रिटर्न लिखते हैं, बट आप चाहें तो कविता के लिए कंपोज्ड बहुत ही सूटेबल वर्ड है। किसके द्वारा लिखा गया भाई? Walter de la Mare. In this poem the poet has made a lucid, lucid में क्या होता है बाबू? स्पष्ट, अर्थपूर्ण होता है, स्वच्छ होता है, स्पष्ट होता है, यानी इसमें कवि क्या बना है, बहुत ही अर्थपूर्ण प्रेजेंटेशन दे रहे हैं, यानी कि जो हमारे सामने प्रस्तुत कर रहे हैं, दर्शा रहे हैं, उसको प्रेजेंटेशन बोलें। और एन ओल्ड थीम, थीम का मतलब होता है बाबू टॉपिक, मुद्दा, रिलेटेड टू डेथ, यानी जो हमें पेश कर रहे हैं हमारे सामने बहुत ही अर्थपूर्ण है और एक पुराने मुद्दे में दर्शा रहे हैं क्या चीज़, मृत्यु का जो संबंध है वो एक पुराने टॉपिक के तरह हमारे सामने पेश कर रहे हैं। और ही सैड, लेखक बहुत उदास है फॉर हिज बिलव्ड, अपनी प्रेमिका के लिए, who is lying in the grave, जो कि मर गई है और कब्र में लेटी है, ठीक है, कब्र में पड़ी हुई है। ही रिवील्स, यहाँ पे प्रकट कर रहे, दर्शा रहे, बता रहे, क्या बता रहे हैं, that she was very energetic, वो बहुत ही एनर्जेटिक ऊर्जावान औरत थी, यानी light of step, and was in the habit of moving here there, यानी वह यहाँ वहाँ घूमते रहती थी। देखना दिया हुआ कविता में आप लोग का लाइट ऑफ स्टेप, ओके। अब कह रहा है पोएट सेज that, पोएट कहना चाहते हैं कि she was the most beautiful lady and was blessed with rare charm, वह बहुत ही खूबसूरत औरत थी, कहाँ की, वेस्ट कंट्री की, और भगवान ने उनको एक आशीर्वाद दिया था कि उसका जो चेहरा था चार्म बहुत ही आकर्षक, जो भी बंदा उसको देखता था अट्रैक्ट होता था, एंड ग्रेस, उनको ये आशीर्वाद मिला था, ठीक है। नीचे कह रहा है पोएट सेज that, और पोएट ये भी कह रहे हैं, इस बात को मानते हैं कि एवरीबडी मीट्स एन एंड, हर व्यक्ति को एक ना एक दिन समाप्त होना ही है। However beautiful they may be, चाहे वो चाहे चाहे वो जितना भी सुंदर हो भाई साहब, क्योंकि सुंदरता तो क्षण भंगुर होता है, एक ना एक दिन ये सुंदरता, ये जवानी तो भाई जानी है, ठीक है। इसलिए मैं बोलता हूँ कि अपने जवानी पे घमंड न करो भाई, एक ना एक दिन सबको पुराना होना ही है, मर ही जाना है। एंड ही रिलेंट्स, देखिए यहाँ पे क्या करें, ही रिलेंट्स, कोमलता पूर्वक बताना, बहुत ही विनम्रता से बताना। क्या बता रहे हैं, that after he death who will remember this lady of the west country. कह रहे जब मैं ना रहूंगा, जब मैं इस दुनिया में ना रहूं तो कौन तुम्हें याद करेगा। और जब दुनिया में, गाना तो सुने आप, वो जब दुनिया में मैं ना रहा तो किसे बर्बाद करो, यानी जब मैं ही नहीं रहूंगा तो फिर तुम्हें अब कौन याद करेगा। इसका शॉर्ट क्वेश्चन आंसर बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत भी है। <clears throat> क्या कह रहा है my dear, question है दोस्त, where does the lady lie, lady कहाँ पड़ी है, कहाँ लेटी हुई है, and what does she look like, और वह कैसा दिखती है, ठीक है, क्या दिखती है, what does she look like, यहाँ पे दोस्त हाउ भी होना चाहिए, how does she look like, कैसा दिखती है। लेडी कहाँ पड़ी है, the lady lies in the, lady कहाँ की है, the lady lies in the north country. अब कहीं कहीं ये भी हो सकता है दोस्त कि where does the lady lie, lady कहाँ पे पड़ी है, तो the lady lies in the grave, ये भी लिख सकते हैं आप, ठीक है, okay. And she looks most beautiful to the poet because he is in the love, और वह कवि को बहुत ही खूबसूरत लग रही है, क्यों, क्योंकि उस कवि को उससे प्यार हो गया है, ठीक है। अब ये क्वेश्चन तो बहुत बार पूछा है, इसलिए हम आपसे रिक्वेस्ट करें इस क्वेश्चन को याद कर लो। What is an epitaph, copy में नोट कर लो, फर्स्ट टाइम देख रहे हो भाई, देखो मत, सिर्फ कॉपी में देखो मत, कॉपी में नोट करो। An epitaph refers to the inscription, epitaph क्या बताता है, इंस्क्रिप्शन का मतलब तो बाबू जब किसी यादों में हम शिलालेख देखते हैं, किसी का जो मकाबरा होता है, जो चर्च यार्ड में आप लोग जाइएगा वहाँ पे दिखाई देगा, वो लोहा पे शिलालेख पे लिखा जाता है, ठीक है, उसी मकाबरा पे उसी लेख को हम लोग बोलते हैं एपिटाफ, ठीक है। द क्या कर रहा है, to the inscription on a tomb in the memory of a dead, किसी के मर जाने के बाद उसके यादों में जो लिखते हैं उसी को बोलते हैं हम लोग एपिटाफ। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा है एक्सप्लेनेशन के रूप में, एक्सप्लेनेशन, तो आपसे रिक्वेस्ट है इस एक्सप्लेनेशन को जरूर याद कीजिए। क्या कर भाई, चार नंबर का आता है, here lies the most beautiful lady light of a step, यही आया था, घुमक्कर लड़की, इधर उधर घूमने का उसका आदत था, ठीक है। एंड <clears throat> heart was सी, सबकी धड़कन थी, दिलों की धड़कन थी, ठीक है, बहुत प्यार करते सब उससे। And I think she was the most beautiful lady that ever was in the west country. इनको लगता था कि ये बहुत ही खूबसूरत औरत है, जो शायद वेस्ट कंट्री में इतना खूबसूरत औरत शायद ही कोई इसके पहले हुआ होगा। एंड बट ब्यूटी वैनिश, लेकिन सुंदरता तो एक ना एक दिन क्या होता है, गायब होना ही है। एंड ब्यूटी वैनिश, और सुंदरता गायब हो ही जाती है हर व्यक्ति का, चाहे वो जितना सुंदर हो। तो यहाँ देख लीजिए The beautiful lady lies in the epitaph. देखिए अब यहाँ पे क्या आ गया बात, वहाँ पे दिया था वेस्ट काउंटी, कहाँ पर ये एपिटाफ में। She there in the memory of her beloved, वह वहाँ पे अपने beloved, she is there in the memory her of her beloved, यानी कि वह अपने प्रेमिका के, यानी कि यहाँ पे लवर होना चाहिए, वह वहाँ पे यादों के रूप में, अपने प्रेमी के यादों के रूप में पड़ी है। कहाँ पे? उस किसमें? एपिटाफ में। The poet finds her to be most beautiful lady in the west country, और कवि कह रहे हैं कि मैं इस औरत को इस पूरे पश्चिमी देश का सबसे खूबसूरत औरत मानता हूँ, इतना खूबसूरत दूसरा कोई नहीं है। But he feels that beauty is short lived, लेकिन उनको पता है कि ब्यूटी का जो जीवन होता है, सुंदरता का, बहुत ही क्षण भंगुर होता है, कुछ समय के लिए होता है। एंड वैनिशेज वेरी फास्ट, और तुरंत आदमी को देखना, देखते देखते पता नहीं चलता इंसान कब छोटा सा बड़ा होता है, कब युवा हो गया, कब प्रौढ़ अवस्था में चला गया, कब बूढ़ा हो गया, कब मर गया, ठीक है। ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। <clears throat> कह रहा है मेरे छात्र, Walter de la Mare knew, Walter de la, de la Mare जानते थे, किसको जानते थे? एक लेडी को। ओके, ये बहुत बार पूछा है, इसको टिक मार लेना, ठीक है, जो अब मर चुकी है। <clears throat> The poet thinks, the poet thinks that beauty is not everlasting, यानी उनको पता था कि जो ब्यूटी है वो हमेशा के लिए अस्थाई नहीं है, उसको एक ना एक दिन गायब होना ही है, ठीक है। The poet feels that after his death nobody will remember, उनको पता है कि उनके मर जाने के बाद कोई उस खूबसूरत औरत को याद नहीं करेगा। An epitaph is written by, किसके द्वारा लिखा गया है? तो ये तो सबको पता है, वाल्टर डेला मेयर, इसको नोट कर लो। And Walter de la Mare was born in the year of 1873, okay, इसी सन में इनका जन्म हुआ था। And Walter de la Mare makes us aware of, किस चीज़ से यहाँ पे हमें वो बता रहे हैं, किस चीज़ से हम लोग को रूबरू कर रहे हैं, the inhuman condition of modern life, यानी इंसान की जीवन जो है इस मा-, क्या बोलते हैं, आधुनिक लाइफ में, आधुनिक जीवन में जो इंसान के हालात हैं, इन ह्यूमन कंडीशन, अमानवीय जो अवस्था है, ठीक है। अब आइए नीचे, अब हो गया, बस इतना ही है, ये जितना नीचे क्वेश्चन है सब हो चुका है। तो ये था हमारा objective plus subjective plus summary, सब कुछ हो गया। एक्सप्लेनेशन है, इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि एक ही क्वेश्चन, एक ही वीडियो में आपका ऑब्जेक्टिव क्लियर कर दिया, ये आपका एक्सप्लेनेशन है, ये भाई साहब आपका क्वेश्चन आंसर है, और ये my dear आपका समरी है। ओके, टोटल हो गया। आप टोटल को चाहें तो स्क्रीनशॉट ले लेना, ओके, याद कर लेना भाई, ठीक है। Thank you very much video को देखने के लिए। और आप सभी से रिक्वेस्ट है, वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो भाई इसको शेयर कीजिए, ओके, जितना हो सकता है उतना शेयर कीजिए, ओके। और जितना शेयर कीजिए कीजिएगा आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छा हुआ, क्योंकि आपके माध्यम से हमें बच्चे जानेंगे और उनको मैं जितना वीडियो अपलोड करूँगा वो टाइम टू टाइम मिलेगा और वो भी इस वीडियो का फ़ायदा उठाएंगे, ठीक है। तो please I request you every my student who is watching this video, please share the link, share my video everywhere. The boys girls of Bihar twelfth students they are preparing for twelfth exam 2023। Okay, तो मेरे साथ मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you very much and good night. Okay, that's all.